कोली को फिर आया गुस्सा, बांगलेशी खिलाडियों से भड़े, बीच मैदान हुआ बड़ा विवाद बांगलेश के मीरपूर में भारत और बांगलेश की भी जारी दूसरा टेस्ट मैं आचाब रोमान चक मोड पर पहुँच चुका है बांगलेश ने भारत को जीत के लिए 145 रनों का लक्ष दिया है, लेकिन टीम इंडिया दूसरी पारी में पूरी तरह लड़कडा गई है और 50 रन के स्कोर से पहले ही टीम ने 4 विकेट कवा दिये है भारत को अभी भी जीत के लिए 100 रनों की जरुरत है, जबकि उसके पास 6 विकेट ही बाकी है तीसरा तिन खत्मोने से पहले जब विराट कोली का विकेट किरा, तो मैदान में एक बड़ा विवाद हो गया विराट कोली आउट होने के बाद बांगलदेशी खिलानियों से भड़ गए, हाल ये हुआ कि शाकेबिल हसन को बीच बचाओ के लिए आना पड़ा दूसरे टेस्ट मैच की दूसरी पारी में विराट कोली सिर्फ एक रन बना कर आउट हुए महदी हसन मिराज की बॉल पर मॉमिनिन हसन ने विराट कोली का कैच लपका, विराट कोली जब आउट हुए तो बांगलदेशी प्लेयर्स ने जम कर जश्न मनाया इस दोरान बंगलादेशी प्लेयर्स और विराट कोहली के बीच बहस हुई विराट कोहली वहीं क्रीस पर रुख गए और बंगलादेशी प्लेयर्स पर भलक गए इस बीच बंगलादेश के कप्तान शाकिबिल हसन विराट कोली के पास आय और उनसे बात की जिसके बाद विराट कोली ने उन्हें खिलाडी के बारे में बताया और फिर मामला चाकर शांगत हुआ आपको दादी मैच के तीसरे दिन टीम इंडिया की हालत खराब हो गई है बांगलादेश ने भारत को 145 रनों का लक्ष दिया है जवाब में टीम इंडिया के 45 रन के स्कोर पर 4 विकेट गिर गए हैं टीम इंडिया के सभी बड़े बलेबाज अपना विकेट गवा चुके हैं बांगलादेश ने इस मैच में पहले बैटिंग करते हुए 207 रन बनाए थे जवाब में भारत ने अपनी पहली पारी में 304 रन बनाए थे टीम इंडिया को कुछ लीड मिली लेकिन झाल